नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु तीन चार महीने के अंदर ये लगभग 26 के हो जाएँगे और ये एक फीमेल पाम है। इनके कोई स्पेसिफिक क्वेश्चन नहीं है, एक कैरियर्स के बारे में जानना है इनको और शादी के बारे में जानना है। ये पाम एक धनुषाकार शेप बन रहा है। जब इस तरह का शेप बनता है तो व्यक्ति समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। ये पाम की चौड़ाई यहाँ ज़्यादा है और यहाँ पर कम है, तो ऐसे लोग या तो जॉब करते या किसी न किसी के साथ पार्टनरशिप करते। और रेक्टेंगल पाम है तो बैठे-बैठे बोलकर कार्य करने वाले व्यक्तित्व के धनी होते ये लोग, पर अच्छे सेल्समैन होते हैं। मार्केटिंग और सेल्स में हो तो अच्छा काम ये लोग कर पाते। फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति जिद होगी, और सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, लॉजिक के साथ तथ्यों के साथ बात करने वाले होंगे। प्लस अंगूठा मध्यम टाइप का है तो पर्सनालिटी भी अच्छी खासी होगी और मांसल भी है तो अपने हितों की रक्षा करने वाले भी होंगे। यहाँ पर एक तिल है, अगर ये तिल होगा तो इसके कारण बहुत ज़्यादा कोई बुरी चीज़ तो नहीं होती, पर हमसे जो बुजुर्ग होते हैं उनकी डांट हमको मिलती है। कोई अच्छा भी काम करो तो भी वो डांटते रहते, ये एक माइनस पॉइंट मिलता है। और इससे निपटारा अगर पाना है तो आप मंदिर में जाना शुरू कर दे या बुजुर्गों की सेवा करना चालू कर दे तो ये चीज़ कम हो जाएगी, हो सकता है ये निकल भी जाए। जुपिटर की उंगली थोड़ी सी बैंड हो रही है तो धार्मिक भावना होगी, और सूर्य की उंगली से बड़ी है तो ऐसे लोगों को बहुत ज़्यादा अंतर तो नहीं है, तो हल्की सी बड़ी है, फिर भी इस, इतनी भी बड़ी लीडरशिप क्वालिटी तो देती है, पर एक माइनस पॉइंट रहता है इनमें, वो ईगो, छोटी-छोटी बातों में ईगो हर्ट होता है। तो ये इस जो प्रॉब्लम है इसको रोग समझकर इनको हमेशा दूर रहना चाहिए। जब भी इस तरह की इश्यू आए जीवन में तो उसे रोग समझकर भूल जाना चाहिए, निगलेक्ट करना चाहिए, नहीं तो पर्सनल लेवल पर ये जीवन भर तकलीफ देगा। छोटी उंगली दो से तीन एम एम छोटी रह रही है, कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है, पर फिर भी पंद्रह परसेंट के आसपास तो कमी रहेगी। डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये इतनी चीज़ों में व्यक्ति कहीं ना कहीं कमज़ोर रहता है, पर बहुत ज़्यादा कमज़ोर नहीं होंगे, दस से पंद्रह प्रतिशत कमज़ोरी रहेगी। इनके पाम में देखें तो इनका चंद्र पर्वत कितना उभार वाला है। ये व्यक्ति का विदेश से संबंध लाए गई। अगर इन्होंने थोड़ी सी जानकारी दी होती कि कौन से व्यवसाय में या कौन सी पढ़ाई की है तो अच्छा होता था। मुझे लगता है ये कोई ना कोई सॉफ्टवेयर इंजीनियर का हाथ है।
उसके एक दो कारण और है, मैं आगे बताता हूँ आपको। एक लाइन, दो लाइन, तीन, चार, पाँच। जब बुध पर्वत पर ज़्यादा लाइनें होती है तो व्यक्ति की वाणी अच्छी होती है। बुध पर्वत अच्छा होता है तो व्यक्ति सुंदर भी होता है और बिजनेस के सेंस अच्छे होते हैं। प्लस अगर साइंस के स्टूडेंट नहीं रहे तो भी टेक्नोलॉजी और साइंस का नॉलेज व्यक्ति को रहता ही है। और ये पार्ट जब उभार रहता है तो व्यक्ति के जीवन में नाम के प्रति ज़्यादा जिज्ञासा रहती है। अब एक नाम वाली साइन है, पर ये कंप्लीट है कि नहीं पता नहीं। यहाँ से ये चलकर ऐसे अंदर जा रही है और एक लाइन इस तरह से चल रही है। अगर ये अंदर जाकर इस तरह से जॉइंट होती होगी तो ये इंटरनेशनल लेवल से पैसा कमाना और नेम फेम दोनों मिलता है। राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय ख्याति भी मिलती है व्यक्ति को और विदेशी धरती से पैसा भी कमाता है व्यक्ति इस साइन के कारण। पर यह शर्त यह है कि पीछे की तरफ से कंप्लीट होनी चाहिए। एक चीज़ ये, सॉफ्टवेयर इंजीनियर की और क्यों ध्यान जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर स्क्वायर बना हुआ है और सॉफ्टवेयर इंजीनियरों के हाथ में स्क्वायर एक कॉमन सी चीज़ है, क्योंकि ये लोग कंप्यूटर पर बैठकर बहुत आसानी से इंटरनेशनल लेवल से टच में आते हैं, मल्टी सिटी का काम, और अपनी आय से अधिक अच्छी तरह से रहने वाले लोग होते हैं। आसपास के लोगों को लगता है इनके जीवन में खूब पैसा है। यानी अगर व्यक्ति एक लाख रुपया कमा रहा है तो आसपास के लोगों को या सगे संबंधी को ऐसा लगेगा जैसे इनके घर में दो लाख पाँच लाख की इनकम है। यहाँ पर मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन भी क्लियर कट बनी हुई है, तो एक से अधिक प्रॉपर्टी खरीदेंगे या निर्माण करेंगे। यहाँ पर देखें तो विद्या रेखा दो भागों में डिवाइड है। बेसिक नॉलेज इनके पास भरपूर रहता है, उसमें कोई ना नहीं। ये लोग प्रोग्रेस भी करते हैं इस लाइन के कारण, क्योंकि बेसिक नॉलेज अच्छा होने के कारण प्रोग्रेस भी मिलता है। पर अपने उस ज्ञान पर इनको घमंड भी रहता है। ये एक माइनस पॉइंट इनके जीवन में रहता है। सेकेंड, यहाँ लूप ऑफ सीरियसनेस बना हुआ है। जब आपके हाथ में इस पार्ट में इस तरह का लूप बने नाड़ी का रेखाओं से, यानी फिंगरप्रिंट से, जो हाथ की फिंगरप्रिंट होती है, उसका नाम है फिंगर प्रिंट, क्योंकि फिंगर के प्रिंटों को लिया जाता है। पर जो देसी भाषा में कहे तो इसको नाड़ी का रेखा कहते हैं, और इंग्लिश में कहे तो आप प्रिंट समझ लो या फिंगर प्रिंट समझ लो, जो समझना हो। ये जब इस तरह से लूप बनता है तो ऐसे लोग सीरियस होते हैं अपने जीवन के प्रति और एक ध्येय लेकर चलते और उस ध्येय को पूरा करने की पूरी कोशिश करते, यानी लाइफ में ये लोग सीरियस होते हैं इन शॉर्ट।
ये पार्ट यहाँ पर उभार है तो कहीं ना कहीं व्यक्ति सुबह उठने में तकलीफ उठाता है, अच्छा नहीं लगता उसे, पर उसके बाद बेड से उतरने के बाद व्यक्ति दिन भर एक्टिव रहता है। सेकेंड चीज़ देखें तो कंटिन्यू चलने वाली फेट लाइन है और एक दो लाइन है सूर्य पर्वत की ओर भी जा रही है, तो विदेश से धन प्राप्ति के योग भी बनेंगे और बुढ़ापा काफ़ी कंफर्टेबल इनकम वाला इनके जीवन में जाने वाला है, काफ़ी कंफर्टेबल। और ये स्क्वायर अगर कंप्लीट होता होगा तो इनको पुश्तैनी ज़मीन जायदाद का भी लाभ प्राप्त होगा और मेरे हिसाब से ये स्क्वायर कंप्लीट है। जुपिटर माउंट, इनका जुपिटर माउंट अच्छा है, कोई तकलीफ वाला काम नहीं है, तो सांसारिक और पारिवारिक जीवन जीवन में अच्छा रहेगा। और एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, ये जब लाइनें होती है तो व्यक्ति को कहीं ना कहीं मल्टीपल इनकम के सोर्स क्रिएट होते हैं और जुपिटर अच्छा है तो ये बेस्ट पार्ट है इनके जीवन का, क्योंकि किसी भी महिला का जुपिटर माउंट अच्छा होना बहुत ज़रूरी है। अंदरूनी मंगल पर देखें तो थोड़ी सी लाइन है तो थोड़ा सा चिंतित स्वभाव जरूर रहेगा इनका, छोटी छोटी बातों में चिंतित रहते होंगे ये। कुछ अच्छा हुआ तो कल ख़राब तो नहीं होगा, कुछ ख़राब हो गया तो इससे ज़्यादा तो ख़राब नहीं होगा, इस तरह का भाव आता है। और इनको मिटाना हो तो भोलेनाथ के मंदिर पर जल चढ़ाइए और मेडिटेशन करिए, तीन चार महीनों में आपको फ़र्क दिखेगा, यहाँ की रेखाएं लाइट होते दिखेगी और आपके जीवन में जो टेंस वाला माहौल रहता है, जो चिंतित स्वभाव रहता है, वो निकल जाएगा। बाहरी मंगल भी काफ़ी अच्छा है, तो जब किसी से मिलोगे तो बहुत एनर्जी के साथ मिलोगे, बहुत ज़्यादा साहसी होंगे आप, क्योंकि महिला के हाथ में मंगल बहुत रेयर में अच्छा होता है, तो ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। और मैं तो आपको सलाह दूंगा, जब भी आप पैसे कमाओ, आप प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करो, आपको आगे चलकर काफ़ी अच्छा लाभ प्राप्त होगा, क्योंकि मंगल आपका अच्छा है। तो ये लोग जब किसी से मिलते तो एनर्जी के साथ मिलते हैं। अब जैसे चंद्र पर्वत मैंने पहले ही बताया, इनकी जीवन रेखा ही पूरी, ये देखिए, ये जीवन रेखा ही पूरी चंद्र पर्वत पर जा रही है। ऐसे लोग चांसेस पूरे उज्जवल है और 100% चांस है विदेश सेटलमेंट के इनके जीवन में, क्योंकि चंद्र पर्वत भी काफ़ी उभार लिए हुए है और इस तरह का चंद्र पर्वत व्यक्ति को विदेश से संबंध लाता ही है। सेकंड, अच्छे परचेसर होते, वैल्यू फॉर मनी परचेस करने वाले होते, रिफाइंड सोच होती है और नए नए चीज़ें करते हैं ये लोग।
इनके हाथ में एक अच्छी सी बुध रेखा भी है, तो ये भी प्लस पॉइंट है। बड़ा साम्राज्य क्रिएट करेंगे या बड़े साम्राज्य के कर्ता धर्ता बनेंगे, क्योंकि काफ़ी अच्छी बुध रेखा है इनके हाथ में, यहाँ तक जा रही है। और इसके द्वारा एक मनी ट्रायंगल भी बन रहा है। मनी ट्रायंगल तो बहुत बड़ा नहीं है, पर ग्रेटर ट्रायंगल काफ़ी बड़ा है, तो अच्छी खासी संपत्ति बुढ़ापे तक आप जमा कर लोगे। और ये फोर्क बनता है किसी के भी जीवन में, तो ये व्यक्ति को यात्राएँ भरपूर कराता है। शुक्र पर्वत में भी कोई कमी नहीं है, अच्छा खासा शुक्र पर्वत है और साथ में गुरु का भी साथ मिला हुआ है, तो दोनों मिलकर धन के मामले में पारिवारिक और सांसारिक सुख व्यक्ति को अच्छा जीवन में मिलता है। तो ये प्लस पॉइंट है। और बहुत ज़्यादा भी उभार नहीं है और बहुत दबा भी नहीं है, जैसा बैलेंस में चाहिए। जहाँ लग्जरी की ज़रूरत है वहाँ लग्जरी यूज़ की, जहाँ नॉर्मल रहने की ज़रूरत है वैसे नॉर्मल रहे। यानी बहुत ज़्यादा लग्जरी के पीछे भागने वाले लोग नहीं होते और बहुत ज़्यादा एकदम लग्जरी को तिलांजलि देने वाले लोग भी नहीं होते। अच्छे कपड़े पहनते, अच्छी तरह से रहने की कोशिश करते ये लोग, खुद का प्रेजेंटेशन अच्छा होता। अभी हृदय रेखा को देखें तो दो भागों में, एक जुपिटर की ओर जा रही है, एक सीधी जा रही है। ये जो सीधी जाती है ये एक सर्टन एज तक इनको एक्सपेक्टेशन देगी, उसका भी मैं विश्लेषण करूंगा। और ये जो लाइन जाती है ये चार बेनिफिट दिला सकती है। ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है, व्यक्ति के जीवन में पॉलिटिकल लाभ या सरकारी लाभ, या व्यक्ति जो भी जहाँ पर भी जॉब करे या खुद का भी काम करे तो बड़े स्तर पर लेकर जाता है, या मैनेजर बनता है या मैनेजमेंट तक पहुंचता है। तो कई लोगों को चारों बेनिफिट मिलती है, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक बेनिफिट मिलती है। और ये व्यक्ति को एक्सपेक्टेशन बढ़ाती है। थोड़े से आदर्शवादी होते हैं जीवन में और आदर्श पर चलने की कोशिश करते हैं। और यहाँ से भी इनकी जो लाइन है वो जुपिटर से ही शुरुआत हो रही है, पर ये डबल है। जब आपकी हृदय रेखा डबल होती है तो झंझटों से भरा जीवन रहता है, यानी उम्र लगभग आप समझिए थर्टी टू के आसपास से जीवन में झंझटें ज़्यादा शुरू हो जाएगी, या परिवार की जिम्मेदारी कहो या जो भी कहो, व्यक्ति मुक्त होकर अपना जीवन नहीं जी पाता। जब आपकी डबल हार्ट लाइन डबल हो या आपका डार्क कलर की रेखा हो, हृदय रेखा, तो झंझटें जीवन में रहती है। तो इसके कारण कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती जीवन में, पर एक माइनस पॉइंट तो ज़रूर रहता है ये। और अप टू एंड तक डबल चल रही है ये रेखा। और यहाँ पर एक फ्रंट लाइन भी बनी हुई है, तो व्यक्ति कहीं ना कहीं कितना भी दुखी हो, थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है।
अब इनकी माइंड लाइन को देखें तो माइंड लाइन अंदरूनी मंगल से शुरुआत हो रही है और ये सीधी चलकर अप टू एंड तक जा रही है। और यहाँ पर एक फोर्क भी बन रहा है, तो ऐसे लोगों को लिखा पढ़ी में ज़्यादा एक्सपर्ट देखा गया है। इनकी राइटिंग अच्छी होती है और निर्णय लेने की शक्ति काफ़ी अच्छी होती है। और ये जो लाइनें काटती है उस समय कोई ना कोई कमर से रिलेटेड दो दिन, चार दिन, आठ दिन का कोई ना कोई कमर से रिलेटेड इश्यू जीवन में आता है जब माइंड लाइन, और थोड़ा सा समय वो पीरियड थोड़ा सा ख़राब भी जाता है। और ये शुरुआती स्टेज में ही है, तीस साल तक में है, कोई ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। और ये सीधी चलकर यहाँ चल रही है और यहाँ अगर ब्रेक होगा, ये माइंड लाइन पर मुझे थोड़ा सा ब्रेक जैसी स्थिति लग रही है, तो छत्तीस में कोई ना कोई ऐसी घटना घटेगी जो थोड़ा सा मन व्यथित करेगा इनका, पर मुझे ब्रेक नहीं लग रहा है, सीधी चलती हुई दिख रही है। और थोड़ी सी झुक रही है और थोड़ी सी छोटी है। तो व्यक्ति में जब छोटी होती है तो बुद्धि प्रतिभा में कमी नहीं होती, पर थोड़ा सा प्रेशर ज़्यादा आया तो व्यक्ति को गुस्सा आता है, ये एक माइनस पॉइंट रहता है। और थोड़ी सी झुकती है तो धीरे धीरे व्यक्ति धार्मिक बनता है। अब जीवन रेखा पर आए, इनका जो सबसे पहला प्रश्न था शादी, तो ये वर्तमान समय में ही इनके जीवन में सहनाई बजने के चांसेस काफ़ी उज्जवल है। 26 के आसपास इनके जीवन में सहनाई बजेगी, एक साल प्लस माइनस गिनकर चलिए। ये काफ़ी सुंदर रेखा है, धामधूम से शादी होते हुए आपके जीवन में दिख रही है। उसके बाद 29 के आसपास एक राहु रेखा काट रही है और उसके पहले एक ऑफशूट भी है, तो शादी के बाद कोई ना कोई सफलता भी आपको प्राप्त होगी। ये 29 में एक राहु रेखा आपको परेशान करेगी, 29, और उसके बाद ये एक ऑफशूट है, ये लगभग आपके उम्र में 35 के आसपास है, तो 35 के आसपास भी कोई ना कोई सफलता होगी और इसके कारण एक ट्रायंगल बन रहा है, तो कोई ना कोई प्रॉपर्टी आ सकती है और एक प्रॉपर्टी यहाँ पर भी आपको आ सकती है शादी के एक दो सालों के बाद। उसके बाद 37 में एक बड़ी राहु रेखा काट रही है, ये आपको परेशानी देगी। एक राहु रेखा आपको 39 के आसपास काट रही है, ये परेशानी देगी। एक छोटी सी हल्की सी रेखा 41 में काट रही है। उसके बाद 45 में एक राहु रेखा है और एक हल्की सी राहु रेखा 47 में और उससे भी हल्की सी रेखा 50 के आसपास है। और बुढ़ापा काफ़ी सुंदर रहेगा आपका, बहुत सारे ऑफशूट आपको बुढ़ापे में चल रहे, यानी 60 के आसपास से आपकी जीवन की गाड़ी बहुत ज़्यादा रफ्तार पकड़ती हुई आपको दिखेगी और पूरी जीवन रेखा ही चंद्र पर्वत पर जा रही है।
तो कहीं ना कहीं आपका विदेश सेटलमेंट भी मुझे क्लियर कट शो हो रहा है। अब आपकी फेट लाइन, फेट लाइन यहाँ माइंड लाइन पर स्टॉप होती है। जिस व्यक्ति की माइंड लाइन पर स्टॉप होती है वो व्यक्ति परिवार को एक बार तो विदेश यात्रा पर लेकर जाता है, मिनिमम, मैक्सिमम कितनी भी बार भी। और उस पर भी देखे तो एक कट है लगभग 29 के आसपास, एक 32 के आसपास, एक 34 के आसपास, एक इस फेट लाइन पर कट है लगभग 32 के आसपास। अब 36 के बाद यहाँ पर देखें तो एक हल्की सी रेखा जा रही है और ये विदेश से धन का प्राप्ति की रेखा है। ये लगभग 40 के आसपास हो ना हो आपको विदेश से धन प्राप्ति के योग बनेंगे। एक योग आपके इनकम के उम्र 46 के आसपास डेवलप होंगे और एक अच्छा सा योग आपके जीवन में 45 के आसपास से शुरू होगा। तो जीवन का जो गोल्डन पीरियड है वो आपको 45 के बाद बाद आपको ट्रिमेंडस ग्रोथ होता दिखेगा। बीच का जो पीरियड है 36 से लेकर, मैं ये नहीं कहता कि बहुत ज़्यादा तकलीफों का सामना करोगे आप, पर उतनी ग्रोथ नहीं दिखेगी 36 से लेकर 45 तक, पर उसके बाद बहुत ज़्यादा ग्रोथ आपके जीवन में आएगी। एक 36 तक ग्रोथ रहेगी, उसके बाद 36 से लेके 44, 45 तक थोड़ी सी ग्रोथ कम रहेगी। हाँ, ये लाइन आपको ग्रोथ देनी चालू कर देगी 40 से ही। तो ऐसे समझो चार साल का थोड़ा सा पीरियड बहुत ख़राब नहीं पर हल्का सा मध्यम टाइप का जाएगा। और 45 से जो ग्रोथ मिलनी चालू होगी अप टू बुढ़ापे तक आप काफ़ी ग्रोथ करोगे। और मल्टीपल इनकम के स्रोत जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे बढ़ते जाएंगे। तो ओवरऑल देखा जाए तो उच्च मध्यम वर्ग का हाथ है, एक व्यवस्थित आप जीवन जियोगे और उत्तम तरीके की लाइफ जियोगे। तो आशा रखता हूँ आपके सभी प्रश्नों के जवाब आपको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।